नमस्कार देव भूमिया यसेकडमी के विटूब चैनल में आपका स्वागत है आज का हमारा विशेश टॉपिक है मौडल पेपर नमबर फोर लेकिन इस सबसे पहले 21 मार्च को प्रवक्ता इसक्रिनी प्रेक्षा आयोजित होने जा रही है इसे तु देव भूमिया यसेकडम तुम कुछ के बिना ही जैजयकार नहीं होती मेहनत करने वालों की हार नहीं होती मेहनत करने वालों की हार नहीं होती आज के इस मौडल पेपर में मैंने कुछ और महत्कुन को सामने रखा है और फटा फट से मैं आपके सामने one by one का explain करता हूँ और आपके आगामी परिक्ष है भारत में पराली पर विचार हे तु गठित कमेटी कौन छी है दिल्ली में जो परियावण प्रदूशन हो रहा था वो काफी सुर्ख्यों में चल ला था तो पराली पर विचार करने हे तु गठित पहली बाल शांति पुरुशकार 2020 किसे मिला हुआ है तो इसका सही उत्तर होना चे बाल शांति पुरुशकार 2020 के विजेता बाल शांति पुरुशकार विजेता लुईस गलक काफी सुर्ख्यों में चलना है मामला और शाहित्य के अलबा जो नोबेल पुरुशकार है वो वैसे भी एक महत्तपुर्ट टॉपिक होता है हर बार इसको आपको बहुत ध्यान से देखना है फिलाल जो क्वेस्टन हमारे पास है कि शाहित्य का जो पुरुशकार मिला है काफी सुर्ख्यों में ये मामला भी है अभी करेंट के क्वेस्टन में म्यानमार में आंगसान सुकी की सरकार थी और उसका सैन्य तक्ता पलट हुए है तो उसकी डेट पूछ रहा है तो 16 जनवरी 2021 21st February 2021 एंड 1st February 2021 इसका उत्तर होना चे फर लास्ट ऑप्शन है एक फरवरी के राष्टपती बनाए गए हैं किस पारटी के नेता है ये प्रस्ट पूछाजार है इसमें लेवर पारटी, ऐनेल दी, डेमोक्राटिक और रेपब्लिक तो यह प्रस्ट यहां का उत्तर होगा डेमोक्राटिकfähие रिपब्लिक पार्टी के ट्रंफ जी थे औरievingची स्थान पर यहां पर जो बाइडें 46 में राष्ट पती कोईस्ट नवर एट बजट 2021-22 में कोविड नाइंटी नहीं तो कितनी राशी का प्रावधान किया गया है तो आपके सामने 25,000 क्रोड, 80,000 क्रोड, 45,000 क्रोड और 35,000 क्रोड ये इसका सही उत्तर है 35,000 क्रोड पे का प्रावध आप देखा होगा किसानों के या जिसके भी आंदोलन हो थे तो किर्शी शमंदी विध्यों को मंजूरी का प्रदान कीगी तो इसका उत्तर यहां पर 27 सितम्बर 2020 डोगरा चांटी पुल पूरे देश में सुर्खियों में चलना है देश को समर्पित कप किया गया डेटे पूछी जा रहे हैं यहां पर काफी तो अगर ऐसा प्रस्ट है तो यहां पर इसका सही उत्तर होना चाहिए आठ नौंबर 2020 नेक्स्ट क्वेस्टन किस आयोग द्वारा बजट का 6% सिक्ष्या पर खर्च करने की बात उठी है यह आयोगों से समंद्र प्रस्ट शूरू हो गए यहां पर कुछ करेंट के क्वेस्टन थे अब लेवन चैप्रच्ष्या पर बजट खर्च करने की बात पोठारी आयोग अगर एक आता है तो 87 पहले और कहीं पर 88 भी लिखता है तो 96 की राष्ट इश्क्रा नेति के बात का प्रस्ताव है तो इसलिए हम लोग प्रस्ट शूरू है सतास मानते हैं कहीं पर शूरू सतास लिखता है अगर इन सब में से एक तो 87 किस पंचवर्षी होना में चला गया अगर उसमें कौन सी पंचवर्षी होना चल लिए होगी तो साथ ही पंचवर्षी होना ध्यान रखेगा क्वेस्चन नमबर 13 किसके किसने सुझाओ दिया था कि ब्यावसाइक शिक्षा को कौशल विकास नाम दिया जाए किस आयोग ने तो इसमें उप्षन है यूजी सी हरमसा समसा और ऐसे सर्व शिक्ष्या अभियान 2001 और समसा ये सही उत्तर इसका होना चाहिए समसा समग्र शिक्ष्या अभियान जो 2008 में नया बनाया गया है question number 15 किसने कहां किसने 14-18 वर्ष के बालकों को सिक्ष्या उप्लब्द कराने की बात कही थी तो ये option जो है आपके पास रमसा समसा ऐसे से और एनकेसी राष्टी यानायो तो ऐसे सर्व शिक्ष्या बयान 2001 का था आपको पता होगा 2000 एनकेसी 2005 का था इसमें होगा इसलिए अनमान लगा सकते हैं आप यह रमसा का है next question number 16 किर्षी हेतु पर्थक विद्याले किस आयोग ने कहा था किर्षानों के लिए यारी किर्षी के लिए पर्थक विद्याले होने चाहे तो यह उच्छ शिक्ष्या आयोग राधा क्रश्ना आयोग 1948 next परियावन ज स्कूलों का विचार किस आयोग ने दिया था तो इसका सही उत्तर होना चाहे मोदालियर आयोग आयोग आपको बहुत अच्छी तरह देखने पड़ेंगे क्वेस्चन नंबर नेक्ष्ट 90 नोदय विद्याले मुक्त विद्याले तथा दूरस्त शिक्ष्या डिस्टैंज एजुकेशन की बात किस ने कही थी तो इसका सही उत्तर है कोठारी आयोग उच्छ शिक्ष्या आयोग नेपी 1986 और NकC तो इसका सही उत्तर होना चाहे एन ए इपी नियोग नाविक पॉलिशी नाइंटी एडिस बहुत सारी चीजें उन्हीं सच्ष्यास के आयोग में लागू कर दी गये थी आपको ध्यान होगा जबकि ये बहुत सारी बातें को उठारे आयोग ने कही थी लेकिन उनको कब लागू किया गया तो अधिकतर 1986 में यान पॉलिशी नाइयोग ने नेक्स्ट कवेश्ण बाट 21 कार्यान भाव को विध्यालेश शिक्षका अनिवारी अंग बनाने की बात किस ने की थी कार्यान भाव काफी इंपरडेंट टॉपिक था ये उसमच जब ये बातें उठ रही थी विरोधू भी हो रहा था जबकि कार् राष्टी ज्यान आयोग 2005 ने गहीए ती है क्योंकि तरिभासा सूत्र की बाद तो बहुत पहले से अखरी थी लेकिन अगर द्धा सोटर की बात करता है थो हम कोठारी आयोग के संदर्वे में सोचते हैं जो स्टें कि उसने पहली बार कोठारी आयोग को भाहत अधिक संदी की बात कर रहें क्योंकि संदी और समास का टोपिक बहुत इजी होते हैं आपको इससे समद्य कुएशन छोड़ दा नहीं चै़ी तो मात्रण में संदी वतानी आपको ओप्सन यहां पर रखे वे हैं दीर्ग सवर ब्यंजन गुण यन मात्रण में मात्री धन रिण री ध गड़ा यह सब आए रहते हैं तो दीरग मात रनता पवन तथा गायक में संदी सके है मुत तो आप इसको बेखें एकदम ठिक नहीं मार सकते जब arrives जोड़ी ेंसे इंड़ी वी नुए लखे और अनो सभा पुद स्वर्षान संदी तो संदी रहें कर दिग्कत है यंसन्दी और अयादी संदी को को लिएक इसा इस समझके आप paint तो संदी खासकर स्वर शंदी में झ priest प्राण प्रिये में समास बार बार आरे प्रस्ट शमास से प्राण प्रिये में कौन सा समास है प्राणों से प्यारा अर्था कितना प्यारा प्राणों से प्यारा तो कर्वधार इस समास है उसकी विशेशता बताई जा रही है ध्यामे के लिए नेक्स्ट ललना का सही अर्थे है कली ओप्सन है भौरा इस्त्री और नदी तो ललना इस्त्री को कहा जाता है इस्त्री इसका से रोला चीह नेक्स्ट ये कोट मोली का शेतर जिसे इसन ममानते कि डिसन कुस संद राजaden परनेग परफ्था चलाई त अगर रेशम बेशने की कला थी यानि रेशम बेशने की पद्धधी कहा जाता है इसको तो ये होगा रेशम अगर कहे रेशम व्यापार से शमद्र प्रश्म राएं तो इंद्र चंद ही होगा ध्यान रखेगा चंपावत में जब राजा सोम चंद ने चंपावत में चंपाव शंबन यानि रेशम का व्यापार सुनिश्चित किया था तो वो इंद्र चंदी ही होगा इस टाइब के प्रश्ट मनाएगा तो क्वेस्ट नमर थर्टी का तो ये यसो बर्मन का सामनत माना जाता है जब उत्तर भारत के किसी राजा ने उत्राखंड पर अपना अधिकार कर लिया था तो अपना सामनत मना दिया था तो ध्यानक न यसो बर्मन नेक्स्ट क्वेस्टन नमर थर्टी फर्स्ट थर्टी वन कुमाओ का अंतिम गोर्खा सुवेदार प्रस्ट इंपोटेंट है अंतिम गोर्खा सुवेदार पुछा गिया ध्यान रखेगा कुमाओ का अंतिम गोर्खा सुवेदार प्रथम सुवेदार पूसता तो हम जोगा पर गूर्खा राज इस्थापित हो गया था और अठार सो चार में राजा प्रदुन्म साकिस में गूर्खाओं ने गड़वाल पर भी आक्रमन कर दिया यह आक्रमन 1791 वियाने में भी भी हो था लेकिन लंगूर गड़ की संधी के तहर यह कॉंप्रमाइज हो गया था लेकिन 803 में आये भूकम्ब का फैदा उठाकर गूर्खाओं ने फिर से गड़वाल पर आक्रमन कर दिया और प्रदुन सा सहीद हो गया खुड़ बुड़ा के मैदान में चौद माई 804 को खुड़ बुड़ा का युद्धुवा था यह सब नॉर्मली आप पड़ ले होंगे और प्रश्ट पुछा जाता है उसके बाद यानि कुमाइज पर 790 के बाद और गड़वाल पर 804 के बाद गोर्खाराज इस्थापि का जाता है इसक борसासन को समाअप्त करने के लिए इस दौर में कहा जा रहा है कि उतराखराइन में कौन कौन से गोर्खा स्वईदार हुआ करती थे अलमुडा में या फिस स्रिनगर्व जो गोर्खा सुविदार बैठती थे उनका जिक्र हुआ है तो अलमुडा का पहला अगर सुविदार कहेगा तो जोगामल हुआ लेकिन उप कुछा है कि कुमायू का अंतिम गोर्खा सुविदार तो चौंतरिया बंसा होगा ध्यान रखी और इसके समय राजा शुदर्शन शान यानि जो कि टेहरी के राजा थे उन्होंने अंगरेजों से सहमती या कंप्रमाइज करके यहां पर अंगरेजों के मदद से गोर्खा राज समाप्त करने में सबलता पाई और उस समय यानि संगोली की संदी से पहले या पिर कुमाई कमिश्णरी अलमोडा से नयनिताल कप सिप्ट हुई तो 1855 जहां रखेगा है हैंगरी रेमजी ने फिर नयनिताल को पूरी तरसे बसा लिया और भहुत सारे स्थापना की वहां पर फिर से करेंट का पर है तो इसका सुभंकर मस्कट पूशिका तो मोनाल होगा नेक्स्ट क्वेस्ट नमर थर्टी फूर उत्राखन आपदा प्रबंधन सलाकार समिति कब गटित हुई थी तो 2013 आपको पताईए 2013 उत्राखन बहुत बड़ी आपदा भी आपदा भी आपदा भ और पूरी राम कंगा शर्यू पर लधियाद तो अंतिम सायक है तो इसका अत्रत लधिया उन से आता है ने जाती है आगे वरग जाता हूं कित तालेस्वर अभिलेक से किस राजवन्स या किस वन्स की जानकारी मिलती है। अप्सन है हाँ पर कत्यूरी, पुरिंद, पौरव और परमार। तालेस्वर अभिलेक पौरव वन्स की जानकारी एक महत्रपून स्रोत है ध्यान की। शुदर्शन शाह परमार वन्स के कौन से राजा थी, शुदर्शन शाह आपको पता होगा है कि टेहरी के अंत्यम राजा थे, भहुत सारे क्वैसिन को लेकर भहुत स्विवाराद की सती cig hall, अगर आपसे प्रश्ट Records के गणब秒 का अंत्यम राजा कौन था, तो राजा साँ जारा है कि शुदर्षन शाहकं परमार्वंज्च के कौन से राजा थे तो आप्शन यहाँ पर हैं पैथा स्वें साटमें एकावन में और इन में से कोई नहीं में मिकि तो इसका सही उत्तर होना है वो गणवाल में यानि परमार्वंज्च के प मच्पनवी राजा थे, इसमें से कोई नहीं, यानि वो पच्पनवी राजा से ध्यान रखिया, प्रस्ण इंपोटेंट है, शाट राजा हुए इस परमारवंस में, तो अंतिम राजा, राजा मानवें सा का जिक्र करते हूं, वो टेहरी के अंतिम राजा भी थे और इस परमारवंस के अंतिम रा करते हैं Question Number 38 आपके सामने कुछ और Question आपके सामने हैं देखे गमईया पध्धति भोटिया जन्जाति में संबंधी ते किस से संब्धी रहते हैं तो जोन जन्जाति में घमईया पध्धति किस संब्धधित है अगर ऐसा प्रस्ति है किर्षी जूम खेती व्यापार और कर पणाली वोटिया व्यापार करते थे तिब्बत के साथ आपको बताईए इसने व्यापार से समंद्र होगा नेक्स्ट क्वेशन है थारू जनजाती माता की ओर से किस वंसिके तुकि थारू थारमरुस्थल से माने जाते हैं उनकी उत्प अच्छा आगे बढ़ जाता हूं गडवाल से नंदा देवी की मूर्ति को किस चंद राजा ने अलमोडा में इस्थापित कर दिया था तो अच्छा सा प्रस्म है फिर से गडवाल से नंदा देवी की मूर्ति को किस चंद राजा दोरा अलमोडा में इस्थापित किया था प अप्टिकल फाइवर के लिए याद किये जाते हैं भौतिक विध हैं अमेरिका में रहते हैं फिलाल है भारती मूल की तो नरेन सिंग का पानी का संबंद भौतिक विध यानि और बरतमान में भारत सरकार ने इनको पुरुष्कृत भी किया है इनके महान योगदान के लिए अ मुफ्त राज्य संग सासित छेत्र कौन सा है अच्छाशा प्रस्न फिर से करेंड का भारत का पहला कुविड नाइंटी मुफ्त राज्य पुछिया संग साचित तो इसका सही उत्तर यहां पर अन्नमान निकवा है क्वेशन नमर नेक्स्ट 43 खुमरी पंचायद किस जंजादी से फिर से जंजादी का प्रस्न है तो इसका सेव तरह होजा है खुमरी पंचायद जौनचारी जंजादी की है ध्यान रखीगा उत्राखंड नई परेटन नीती कब भूशित की गई तो यह करेंड का क्वेशन उत्राखंड की नई परेटन नीते अगर पूशता है तो 28 सितंबर 28 2008 ध्यान रखीगा नेक्स्ट किस ताल को शटकून ताल कहा जाता है छैकून वाला ताल गड़वाल का ताल ही छैकूने हैं जिसके तो डोंडी ताल ध्यान रखीगा वैसे भी वासुकी ताल को लाल पानी आसर ताल टेहरी का हैं भाई बहनों का ताल कहते हैं कटोरी नुवा ताल और इसका सही उत्तर है डोंडी ताल छेकून वाला ताल क्वेस्टन नंबर 50 कुशही नामक गोर्खा कर किस से समद्दे या गोर्खाओं द्वारा लगाया जाने वाला कुशही कर चंदों में भी इ संबंदित है किल पैट्रिक मोरेनो मैसलो और इसकी नर तो इसका सही उत्तर मोरेनो होना चे समाज में तीमिदी के जनक नेक्स्ट अभिक्रमत अनुदेशन के जनक कौन है प्रोग्राम इंस्ट्रेक्शन मेथड तो इसका सही उत्तर अगर पूछता है इसको दो भागों बाटा गया है मैंने आपको पढ़ाया भी था ही टौपे अगर नॉर्मली अभिक्रमत अनुदेशन पूछे तो इसको दो भागों बाटा है हमने तो एक शाखिय था और जिसके क्राउडर थे जनक और एक रेखी था लीनियर था जिसके जनक भी स्किनरी थे ध्यान नकी गया नेक्स्ट क्वेशन नबर 53 धिरेंद्र पाल सिंग का संबन्द किस से तो ये बरतमान में युजिस की अध्यक्षे धिरे अबना असल नए पाट की शुरुवाड किस में काफी प्रभावी हता है ये प्रस्ट नेक्स्ट कमलेश्वर नंदिर पुत्रदाता मंदिर कहां है है कमलेश्वर मंदिर को।रदाता मंदिर कहते हैं औरा प्रश्ण पुझा जारा कि हे गहा हूं? पैठानी अ हिंडोला खाल, शिरी नगर, तीरि सब गाडवाल के उप्सन यहाई पर हैं पैठानी का राहुवंदिर फेमस है, आप जानते हैं कि हिंडोला खाल का सन टेमपल फेमस है यानि सिरी नगर टेहरी तो इसका सेवतर होगा यहाँ पर सिरी नगर मनशब्दारी पर्था किसने चलाई मुगल काल में मनशब्दारी पर्था काफी फेमस थी जैसे दिल्ली शल्तनत में एक्ता प्रणाली आपने सुना होगा एक्ता प्रणाली का जनक इल्टो तुमिस को माना जाता है और बाद में अलाउद्दीन खिलजी ने इस पर रोक लगा दी और फिरोस तुगलग को फिर से शुरू करना पड़ा ये सब चीजे लेकिन यहां पर मनसबदारी पर्ठा किस ने सलाई अगर प्रणाफ को पुछे तो आपको बताए मुगल में अधिगांस प्रस्ण अगबर से समद्रिद होते हैं आगे बड़ते हैं विपर नामा किस भावाशा के पुष्टक है बावर नामा तुझु के बावरी भी इसे कहते हैं ये बाव और बाद में यहां पर जो धामाई का महल बनवाया गया नेक्स्ट वसुमित्र किस बहुत संगीत के जनक थी मैंने बार-बार इससे प्रस्टा आ रहे हैं कि चारों बहुत संगीति और उनके अध्यक्ष और उनके श्मय राजा कौन थी आपको ध्यान रखना से और यहां पर पुछा जार है वसुमित्र किस बहुत संगीत अध्यक्ष तो चौथी बहुत संगीति अंत्यम बहुत संगीत के अध्यक्ष रहे हैं वसुमित्र जी इध्यान रखना क्वेस्टन नमर 59 कैबिनेट में भारत कब आया था तो इसका उकतर यहां पर 1942 1947 1946 और 1940 तो 46 होना चैसका स संगीतान के प्रष्टाओन में संसोधन कभ किया गया था मैं आपको मधाण संगल के लिकर काफी विवाद है अंतरथ केशवानन्द भारती बनाम केररर राजी ने कह दिया कि प्रष्टाओन संसोधन किया जा सकता एं लेकिन उसके बेसिक स्ट्रेक्चर यानि जो मुष्का मूल ढांचा उसमें परिवर्तन नहीं होने चाहिए तो इसी को लेकर समिधान में संसोदन किया गया 42 समिधान संसोदन 1976 के तहर पहनी बार और समिधान के प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ेगी आपको पता होना चाहिए समादवाद पंथर निर्पेक्स एक तावर अखंड था 1976 समिधान संसोदन के तहर उत्राखंड पैरागलाइडिंग एकड़िमी कहां स्थापित होगी मतलब हो रही है या अभी हो नी है तो इसका सही उत्तर यहाँ पर है नयार घाटी कुछ समय पहले याँ पर मेटिंग भी वी थी और शुरुवात इसकी की थी नयार घाटी नयार नदी पर है यह पौड़ी गड़वाल में थी तो इसका सही उत्तर होगा पर्टि नका लिए और शुर्ण वार पपर्ट्यक्र पर्ट्य rhाणर नहीं है एक्प्र私क्र यानि economics का question भी पूछे जा रहे हैं तो प्रत्यक्ष कर नहीं है पूछा जा रहा है ध्यान रहे हैं यह चीज़ें आपको बहुत ध्यान से रखने चाज़ें निगम कर corporate tax आएकर income tax सेवा कर service tax या property संपत्ति कर इसका सेवत्तर होना चाहिए सेवा कर यह प्रत्यक्ष कर नहीं है तो ज्यान नकिए नेक्स्ट क्वेस्टन है question number 64 2019 में राष्टी धरोर घोषित कोठली विश्टु मंदिर यह नया सा प्रस्ण है आपके सामने उत्राखन से है यह प्रस्ण है 2019 में राष्टी धरोर घोषित कोठली विश्टु मंदिर कहां है पुछा जा रहा है तो इसका उ या तीलू रहतेली का तो तीलू रहतेली गड़वाल की जहांसी की रानी जिसने कत्युरी को धूल चटा दी थी और लगातार साथ युद्धमों ने पराजित कर दिया था कहते हैं हालां कि इसके प्रडाम सुरूग रामु रजवार नाम की कत्युरी ने धोके से उनके हत् तीलू रहतेली नेक्स्ट शमिधान शभान उद्देशी प्रस्ताव किस ने रखा था तो हमारी शमिधान के उद्देशी क्या होनी ची उससे समदने लेकर अगर ऐसा प्रश्ण मनाएगा तो पंडित जवारलाल नहेरु ने उद्देशी प्रस्ताव नेक्स्ट ग्लोबल 500 500 पुरुषकार किसे दिया जाता है किस छेत्र में अगर प्रश्ण पूछे तो यानि किर्शी परियावरण विज्यान और समास सेवा तो इसका सेवत्तर होने चे परियावरण ग्लोबल 500 यूनेशन से इन्वारिमेंटल प्रोग्राम ये सस्था इन्वाल्वेस में नत्युफर गज्याज त्यो सफेकल शोशाइटी खाएटी का भारत में मुख्याले 1822 में कहां स्थापित होा था ये प्रस्ण है आपर त्योसापिकल शोशाइटी की स्थापना की बारे मां आपको बता दूँ चुकि ये टॉपिक मुनरजागन का इथियास में एक महत्त औरहरा रखते ते इसकी स्थापना उनीशो सोरी 875 में न्यू यूइर्क में हुई थी आपको ध्यान होगा बंबई में आर श्माज की स्थापना में हुई थी और 875 में ही न्यूज आपकल सूशाटिक स्थापना हुई थी मैडम H.P. बलावस्ट की इन लोगों ने की थी और बाद में इसका मुख्याले भारत में आडियार यानि तमिलनाडू चेन्ने के पाश स्थाफिक गया था इध्यान अपना प्रस्ट बहुत पुछा जाता है यह है तमिलनाडू में 1882 की बात है इस थाई बंदोवस्ट आपको पता है कौर नवालिष ने शुरू किया था इसका से उत्तर होना चे बिहार और बंगाल से शुरू किया था तो इसका से उत्तर होना था पूरी भारत इस थाई बंदोवस्ट की शुरूवात 1793 में कौर नवालिष ने की थी जिसमें जमिदारों को भूम का मालिक माल लिया गया और उनके लिए सूर्यास्त कानून भी लाया गया अगर टेक्स वर्शूल कर अंग्रेज को नहीं देते हैं यह ध्यान रखेगा प्रस्ट उसके कलवा अगर इसमें तीन है एक तो इस्थाई बंदोष्ट जिसकी शुरूआत पूरी भारat से वी थी रायत वारी जिसकी शुरूआत भारत से ил crush थी और एक तक महल वारी जिसकी उत्तर भारत से या उत्तर भारत ने ज्यादा उसका विश्थार हो था यह प्रेंच फुस्त 2020 में हो नहीं पाया था यह तीन हुए हैं तो इन में कौन किसने जीते हैं यह आपको ध्यान रतना है पुरुस और महला विजयता खास कर तो इसने पूछा है कि कौन सा ग्रेंड इसने महला इगा सुटेक ने जीता है तो हमारा उत्तर है फैंच ओपन जबकि पूरुस का राफिल नडाल ने जीता है पर सेओंटी थ्री परमसिद्धी क्या है परमसिद्धी भारत का वर्तमान में सबसे सूपर तेज कंप्यूटर माना जा रहा है यह दियान रखी सब्सक्राइब करेंट का क्वेस्टन फिर से तो धारा पांच और तेरा दूसरा है धारा तेर शोल और उन्नीश धारा नो दस और 27 और एस सही उत्तर होना से इसका धारा तेर शोल और 26 में संसुद्धन होए है समिधान शबा के पर्थम इस्थाई अध्यक्ष पुछा दारा ध्यान रखेगा शमिधान शबा की पहली बैठक 9 देशंबर 940 को दिल्ले में होई थी पुस्तगाले भावन में तो उसके पहले अध्यक्ष डब्लूसीव एनर्जी थे गाल के और उसने पुछाइ कि समिधान शबा के पर्थम इस्थाई अध्यक्ष लेगिन जो पहले अध्यक्ष में से लेकिन पहले इस्थाई नहीं थे हो, दो दिन के लिए, अस्थाई अध्यक्ष थे, लेकिन इस्थाई पूछेगा तो डॉक्टर राजिन पसाथ, 11 दिसम्बर, उनीश्व चेलिशको निको पर्वनेंट अध्यक्ष बना दिया गया, तो ध्यान रखेगा, व्योमेश संद्र डॉक्टर राजिन पसाथ, सबसे कम जन्सिका घनत वाला भारती राज जी पूसा जा रहा है, तो इसका से उतर होना से, अरुणाचल प्रदेश, 17 जन्सिका घनत वाला, जिला पूसा तो उत्तर कासी, और सबसे ज्यादा पूसा तो हरीद्वार, लेकिन भारत का पूसा तो सबसे ज्यादा बिहार, और सबसे कम अरुणाचल प्रदेश, 17 है यांका, क्वेस्टन बर नेक्स्ट है, 78, राष्टी मानवादिखार आयोग का घठन के सिद्धान के आधार पर हुआ है, तो एक तो राष्टी मानवादिखार आयोग होता है, हमारा जो 2002 में बना है, और राष्टी मानवादिखार आयोग 1993 में बना है, और एक मानवादिखार है, विस्विस्थर तर, जो 10 दिसम्बर उनी शौट चालिश को हुआ है, ध्यान रखेगा, जब 10 दिसम्बर उनी शौ किली मन जारों परवत कि सफादुप में अगाउंट कि यह जौला मुखी निर्मित भी जाता के यह प्रूद ना जाता है और यह अपर फbreवं माधिट में हिया Gabrielle Danke preserve our last से उन्हामगराशन के यहाँनर양 पर सब्सक्राश्ण के तahhत राश्टि के वर्ग आयोग अधिनियम 2008 को कानूनी दर्जा मिला है तो ये करेंट का क्वेशन फिर से और पिश्वा वर्ग आयोग को अब कानूनी दर्जा दे दिया गया है ध्यान रखेगा आपको वैसे भी अनुशूचित जाती और जन जाती आयोग पढ़ने हैं अनुच्छे 338 और 338 ये भी पढ़ने हैं अब अनुच्छे 338 भी भी पढ़ना होगा आपको अनुच्छे 338 भी राष्टी पिश्वा वर्ग आयोग का उल्ले करता है और इसे एक सोद्वा समिधान संचोदन 2008 की तहत मानिता दे दी गई है और ये एक और महत्त्पून प्रस्ट था आपके पास आज की कलास यहीं पर शबाप्त करता हूं और आप अभी सभी को फिर से अनेक अनेक सुपकामना है और फिर से आपको एक संदेश देना चाओंगा कि है कौन विगन ऐसा जग में टिक सके वीर नर के पग में खमठोंक ठेलता है जब नर पत्थर के जाते पाउं खड़ मानो